हेलो गाइस, मैं आपका भाई दोस्त educator of Economics Love Kaushik स्वागत करता हूं आपका learn and fun commerce की सेवाओं में। तो आज की इस वीडियो में Commerce वाले बहुत सारे स्टूडेंट्स की बहुत सारी समस्याओं का समाधान होने वाला है। उन सबके जो डाउट्स थे, क्वेश्चन थे करियर को लेकर, क्योंकि बहुत सारे एजुकेशनल कंटेंट के अंदर कमेंट सेक्शन में ये आप लोग पूछ रहे हो कि सर मेरे पास मैथमेटिक्स नहीं है तो मेरे करियर का क्या होगा। तो हम बताएंगे आज की क्लास में वो बातें जिन स्टूडेंट्स ने 12th class के अंदर mathematics as a subject choose नहीं किया। मैं दोनों की बात कर रहा हूं, चाहे अप्लाइड मैथमेटिक्स हो चाहे वो कोर मैथमेटिक्स हो, दोनों में से कोई भी नहीं ऑप्ट किया तो जिंदगी में वो क्या-क्या कर सकता है, आगे अपनी लाइफ में करियर को कैसे आगे बढ़ाएगा, कैसे पैसे कमाएगा, कैसे सर्वाइवल करेगा, कैसे जिंदगी गुजारेगा, कैसे शादी करेगा। शादी भी तो भाई अच्छे करियर के बाद ही होनी है, अच्छी लड़की से। तो वो सारी बातें इस क्लास के अंदर, इस वीडियो के अंदर खुल जाएंगी। एक एक धागा उस करियर का खोल के रख दूंगा जिसमें Maths नहीं है लेकिन Commerce है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको एंड तक देखनी है। चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया तो प्लीज कर दो, और वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको कौन सा कोर्स सबसे अच्छा लगा, किस चीज में आप इंटरेस्टेड हो और क्या चीज और आप चाहते हो कि मैं आपके लिए लेकर आऊं। और आपको पता ही है कि आपको आपके इस प्यारे learn and fun commerce channel पे आपकी पढ़ाई कोर्स सिलेबस की क्लासेस तो मिलती मिलती है, साथ में करियर और मतलब गाइडेंस, मोटिवेशन, ऐसे सारे सेशन मिलते रहते हैं जिससे तुम्हारा हमेशा मोरल बूस्टअप हो और तुम्हें पता रहे कि तुम दूसरों से आगे कैसे निकल रहे हो। हम तुम्हें दूसरों से बराबर नहीं लेके चलेंगे, हम तुम्हें दूसरों से आगे लेकर जाना चाहते हैं। कंपटीशन को बीट कर दोगे आप। तो कंपटीशन बीट कैसे करना है, learn and fun commerce में बताया जाता है। तो अपने फ्रेंड्स में, मोहल्ले में, यारों को, दोस्तों को, क्लास में, दूसरे स्कूल के स्टूडेंट्स को भी बता दो कि यहां पर क्या हो रहा है, जल्दी से जाओ और ज्वाइन कर लो। ओके दोस्तों, तो अब आपसे एक मेन और इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण बात यह करना चाहूंगा कि 12वीं क्लास में, 11वीं क्लास में, 10वीं के बाद बेसिकली आप जब Commerce चूज करते हो तो आपके पास Accountancy बहुत मेन सब्जेक्ट होता है, Economics बहुत मेन सब्जेक्ट होता है, Business Studies बहुत मेन सब्जेक्ट होता है, लैंग्वेज के तौर पर English, और बहुत सारे स्कूल्स के अंदर अलग-अलग लैंग्वेजेस भी है, हिंदी भी है, तो ये मेन मेन सब्जेक्ट आपके पास होते हैं। और काफी सारे स्कूल्स के अंदर कुछ और सब्जेक्ट भी प्रोवाइड किए जाते हैं, जैसे कि इंफॉर्मेटिक प्रैक्टिस आईपी होता है, और फ्रंट ऑफिस मैनेजमेंट नाम का भी सब्जेक्ट है, एंटरप्रेन्योरशिप का भी सब्जेक्ट है। किसी किसी स्कूल के अंदर आ, कोई लैंग्वेज प्रोवाइड कर देते हैं, C plus, C plus plus ऐसे करके। तो बहुत सारे स्कूलों में अलग-अलग वैरायटी के एडिशनल सब्जेक्ट भी प्रोवाइड किए जाते हैं। तो मैं उनके नाम नहीं ले रहा, मैं यहां पर सीधी बात कर रहा हूं कि आपके पास Economics होनी चाहिए, Business Studies होनी चाहिए, Accountancy होनी चाहिए और एक लैंग्वेज English होनी चाहिए। अगर आपके पास ये चार सब्जेक्ट हैं और मान लो इन चारों में से भी Maths नहीं है, Maths तो नहीं है ना, कोई एक आधा भी मिसिंग है, तो फिर भी आप एलिजिबल हो कि आप ये सब कोर्स कर पाओगे। पहले इधर आता हूं, इधर आता हूं, ये आसान चीजें हैं, फिर इसकी सारे बातें करेंगे। तो दोस्तों नंबर वन पे लिखा हुआ है आप बीकॉम कर सकते हो। बीकॉम को फुल फॉर्म है बैचलर ऑफ Commerce. ये नॉर्मल कॉलेज का ग्रेजुएशन का कोर्स होता है, ये बीकॉम कोर्स है। इसके अलावा एक होता है बीकॉम ऑनर्स, इसको बोलते हैं बीकॉम या फिर बीकॉम प्रोग्राम। बारहवीं के बाद इसमें कॉलेज के अंदर एडमिशन मिलता है। और दोनों में डिफरेंस ये है कि बीकॉम के अंदर जो आप सब्जेक्ट पढ़ते हो वही Accountancy, Business Studies, Economics, उसको ज्यादा डिटेल में बीकॉम ऑनर्स में पढ़ते हो, इतना डिफरेंस है। बीकॉम ऑनर्स में ज्यादा डिटेल होती है, बीकॉम में कम डिटेल होती है, दैट्स इट, ठीक है। तो ये कोर्स कर सकते हो। इसके बाद एमबीए सोने पे सुहागा, एमबीए तो किसी भी ग्रेजुएशन कोर्स के बाद हो जाती है, ठीक है। फिर ये लिखा है बीबीए, इसकी फुल फॉर्म है बैचलर्स ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। इसके ऊपर ज्यादा बात करूंगा अभी, इसके बाद ज्यादा बातें इसके ऊपर करने वाला हूं, तो इसको अभी छोड़ देते हैं, सिर्फ नाम लेके। बिना Maths के कर सकते हो ये सारे के सारे कोर्स जो गिनवा रहा हूं। और आपको पता है सीए, सीएस और सीएमए जैसे अकाउंट्स के जो बहुत पॉपुलर कोर्स है, ये विदाउट मैथमेटिक्स यानी बारहवीं क्लास में, ग्यारहवीं क्लास में कोई Maths की एलिजिबिलिटी नहीं है, आप बिना Maths के इनको कंटिन्यू कर सकते हो। लेकिन इनके एंट्रेंस में मैं जानता हूं कि Maths आता है, लेकिन जिनके पास Maths नहीं होता दसवीं के बाद ना, वो Maths यहां पर हल्के में ले सकते हैं, Maths को छोड़कर भी आ सकते हैं, तब भी उनका एंट्रेंस क्लियर हो जाएगा। मतलब इतना हैवी लेवल का Maths नहीं होता। Economics होती है, हाँ Economics में स्टैटिस्टिक्स होती है, सीए के एंट्रेंस में स्टैटिस्टिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, ओके। फिर देखो दोस्तों bachelor in travel and tourism, tour travel का भी आजकल काम बहुत चल रहा है, लोग इधर उधर घूमने जाते हैं। मैं कह रहा हूं इंडिया के अंदर बहुत सारी चीजें हैं जो एक्सप्लोर करने के लिए है, तो वहां पर टूर एंड ट्रैवलिंग का काम है। आ, इंडिया को छोड़ो, इंडिया से बाहर लोग जाने लगे हैं, बैंकॉक जा रहे हैं लोग घूमने के लिए, तो फ्लाइट बुक कराने में भी टूर एंड ट्रैवल का काम है, गाइड देने का काम है, बहुत सारे काम है मतलब टूर एंड ट्रैवलिंग में। तो इसके अंदर भी ग्रेजुएशन होती है, बहुत सारी private universities as well as government universities भी इसको कराती है। तो दोस्तों फिर है bachelors in event management. Event management Badshah का शो चल रहा है, हनी सिंह का शो चल रहा है, या फिर मिलिंद गाबा का शो चल रहा है, वो शो कौन होस्ट कराता है? होस्ट तो वो कराता है जो एंकर होता है मान लो। वो शो वहां पर ऑर्गेनाइज किसने कराया? वो एक इवेंट मैनेजर ने ऑर्गेनाइज कराया। इवेंट मैनेजर ये होते हैं, मान लो शाहरुख खान अपनी मूवी के प्रमोशन के लिए आ रहा है, रणवीर सिंह अपनी मूवी के प्रमोशन के लिए आ रहा है, तो जहां पर आ रहा है तो वो होटल में या उस जगह पर वो इवेंट किसने करवाया? इवेंट मैनेजर ने कराया। आजकल बहुत ट्रेंडिंग में है कोर्स इवेंट मैनेजमेंट वाला, ठीक है। फिर दोस्तों bachelors in hotel management, hotel तो कभी खत्म नहीं होने वाले, एक जगह से हम दूसरी जगह पर घूमने के लिए या बिजनेस पर्पस के लिए जाते हैं तो शायद हमारा वहां पर घर होना हो, लेकिन होटल जरूर होता है जिसको हम बुक करके वहां पर कुछ समय बिता सकते हैं, ठीक है। फिर बैचलर ऑफ जर्नलिज्म, ये न्यूज में बहुत न्यूज न्यूज़पेपर यानी मीडिया के कोर्सेज में मैं इसकी काउंटिंग करता हूं। इसके बहुत सारे नाम है अलग अलग यूनिवर्सिटी में, इसको बीजीएमसी भी कहते हैं, bachelor of journalism and mass communication. बहुत सारे नाम है, Commerce वालों के लिए है, Maths हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। हालांकि है तो ये कोर्स ह्यूमैनिटीज वालों के लिए भी, मतलब ह्यूमैनिटीज वाले भी कर सकते हैं, लेकिन यहां बात हो रही है जिसके पास Maths नहीं है और वो अच्छा करियर बनाना चाहता है। आगे देखो दोस्तों, आगे बात की जाएगी इन मोटे मोटे कोर्सों के बारे में। आप वकालत कर सकते हो बीबीए एलएलबी या बीए एलएलबी, सिर्फ इसको एलएलबी मान लो, इसके ऊपर भी पूरी चर्चा करूंगा, इसको भी यहीं ड्रॉप करते हैं क्योंकि आगे मुझे बीबीए और एलएलबी को छेड़ना है, ठीक है ना। फिर आप एनिमेशन और मीडिया में ग्रेजुएशन कर सकते हो, वो बीएससी यानी bachelor of science in animation and media नाम का कोर्स होता है, बहुत सारे प्राइवेट इंस्टीट्यूट इसको कराते हैं। आप यहाँ पर ग्राफिक्स, एनिमेशन यानी जैसे कार्टून वगैरह होते हो, इसमें भी आजकल चल रहा है, यूट्यूब पर बहुत सारा काम है, इंस्टाग्राम पर बहुत सारा काम है, न्यू न्यूज़ चैनल कह रहा हूँ, न्यूज़ चैनल में है, न्यूज़ चैनल में भी है एनिमेशन, बहुत सारा काम है। कार्टून नेटवर्क वगैरह में आप देखते हो तो बहुत सारे यहाँ पर ग्राफिक्स वगैरह चलते हैं। फिर एक कोर्स है bachelor of vocational studies, DU का बहुत पॉपुलर है, यहां पर लिखा होता है bachelor of vocational studies, BA in HRM human resource management, BA in marketing, BA in finance, BA in tour and travelism, ये डीयू के कोर्स हैं। और मैं बताऊं कॉलेज ऑफ वोकेशनल स्टडीज है साकेत में, ये दिल्ली यूनिवर्सिटी का कॉलेज है, ये बहुत सारे ऐसे कोर्स कराता है, बहुत बढ़िया बढ़िया कोर्स है, ठीक है दोस्तों। अब एक बैचलर ऑफ आर्ट्स है, बीए का कोर्स भी कर सकते हैं, Commerce वाले भी कर सकते हैं ये, लेकिन नाम मात्र की ग्रेजुएशन हो जाएगी, इससे नौकरी के इतने ज्यादा चांस नहीं होंगे, मतलब नाम मात्र की ग्रेजुएशन और सरकारी नौकरी की फिर तैयारियां कर सकते हो बीए के बाद, मतलब ग्रेजुएशन नाम मात्र की होगी, शादी के लिए क्वालिफिकेशन मान सकते हो आप, ग्रेजुएशन है बस। इसको इतना मैं सजेस्ट नहीं करूंगा, अगर आपने करनी है तो फिर Commerce वाले स्टूडेंट हो तो बीए क्यों कर रहे हो, बीकॉम कर लेना, हाँ चलता है। हम फिर बैचलर ऑफ इंटीरियर डिजाइनिंग एक कोर्स है जो आजकल इंफ्रास्ट्रक्चर आप जानते हो, बिल्डिंग बननी बंद कभी नहीं होगी, तो बिल्डिंग के अंदर की डेकोरेशन आजकल सब लोग चाहते हैं बहुत बेहतरीन लेवल की हो, तो बड़े से बड़े अमीर लोग उसके लिए पैसा खर्च करने को तैयार हैं, तो उस बात का फायदा उठाते हैं इंटीरियर डिजाइनर, बढ़िया से बढ़िया डिजाइन दिखाते हैं, बढ़िया से बढ़िया कीमत वसूलते हैं, तो बहुत बड़ी कंपनीज इनको हायर करती है और ये अपना प्राइवेट काम भी चलाकर बैठे हुए हैं वैसे तो, सही बात बताऊं तो। तो दोस्तों ये कोर्सेज थे। मैं बात करने वाला हूं बीबीए के बारे में। बीबीए एक बहुत ही प्रोफेशनल कोर्स है, बारहवीं क्लास के बाद Commerce वाले स्टूडेंट्स, बहुत सारा क्राउड इसके अंदर जाता है। तो बीबीए जनरल होती है बहुत सारी जगह, काफी सारी यूनिवर्सिटीज में, पूरे भारत के अंदर बात करूं तो बीबीए में बहुत सारे स्पेशलाइजेशन प्रोवाइड किए जाते हैं, मतलब आप बीबीए के अंदर इस स्पेसिफिक चीज की ज्यादा पढ़ाई कर सकते हो, स्पेशलाइजेशन का मतलब ये होता है। अगर मैं बात कर रहा हूं आपसे बीबीए इन फाइनेंस की, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप बीबीए का कोर्स करोगे सिर्फ और सिर्फ फाइनेंस के बारे में पढ़ते रहोगे, फाइनेंस का मतलब पैसा, इसके अलावा बहुत कुछ पढ़ोगे लेकिन फाइनेंस की स्टडीज ज्यादा करोगे तो फाइनेंस में आपका स्पेशलाइजेशन हो गया, तो फाइनेंशियल सेक्टर में आपको अच्छी नौकरी मिल सकती है इसके बाद, ठीक है। और फिर दोस्तों BA in human resource, human resource का मतलब ये वो लोग होते हैं ह्यूमन रिसोर्स वाले, वैसे जो कंपनी में नौकरी देते हैं, किसी का इंटरव्यू लेते हैं तो ह्यूमन रिसोर्स वाले होते हैं, इनका बड़ा अहम रोल चल पड़ा है आज के टाइम में। बीबीए इन कंप्यूटर एप्लीकेशन चल पड़ी है, वैसे तो बीसीए नाम का एक कोर्स होता है, बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन, ये विदाउट Maths हो सकता है, लेकिन इसमें Maths की नॉलेज हो तो ही करें इसको प्लीज, क्योंकि बाद में इसमें Maths चाहिए होता है।
बीबीए इन हॉस्पिटैलिटी में भी होती है, इंफॉर्मेशन सिस्टम में भी होती है, international business, business administration, entrepreneurship, retail business, accounting, tourism, sports management, इतने सारे स्पेशलाइजेशन है। जिस फील्ड में आपका जाने का मन है आप वहां पे बीबीए कर सकते हो। लेकिन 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 ये बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि जिस भी स्टेट में आप रहते हो, जरूरी नहीं है कि उस स्टेट के अंदर जो यूनिवर्सिटी है वो ये सारे बीबीए के स्पेशलाइजेशन ऑफर कर रही हो, सब नहीं करती, अलग अलग यूनिवर्सिटी अलग अलग करती है। तो अपने हिसाब से, अपनी कंपैटिबिलिटी के हिसाब से कि आप कहाँ जा सकते हो, कहाँ मूव कर सकते हो, उसके हिसाब से आपको चूज करना चाहिए। और फिर मैं आपको बताऊं कि मैंने बात करा था जैसे कि बीबीए में जो डिग्री है उसमें बहुत सारे स्पेशलाइजेशन है, तो लॉ के अंदर भी बहुत सारे हैं। यानी आप लॉ कर दो, लॉ करने के दो सिस्टम है। बारहवीं के बाद लॉ करोगे ना तो पांच साल की होगी। अब इस लॉ का कोर्स का नाम बीबीए एलएलबी या बीए एलएलबी होता है। काफी सारी जगह बीकॉम एलएलबी भी कराई जाती है, काफी सारी जगह बीएससी एलएलबी भी कराई जाती है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, है ही एलएलबी पांच साल की। लेकिन ग्रेजुएशन के बाद करोगे तो ये तीन साल की एलएलबी होती है। अब तीन साल की एलएलबी हो जाएगी, वो सिर्फ एलएलबी होती है, समझ रहे हो, सिर्फ एलएलबी बोलते हैं इसको। तो बारहवीं के बाद तीन साल की ग्रेजुएशन, तीन साल की एलएलबी, तो छह साल लग गए वकील बनने में। लेकिन सीधा पहले से सोच रखा था कि वकील बनना है, तो बारहवीं के बाद पांच साल में वकील बन जाओ, फिर सीधा जाके केस लड़ो। जरूरी नहीं है कि वकील कोर्ट में जाके केस ही लड़ता है, बहुत बड़ी बड़ी प्राइवेट कंपनीज के अंदर कंसल्टेंट के तौर पे भी वो होते हैं। प्राइवेट कंपनीज के अंदर भी बहुत सारी अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे होते हैं, गवर्नमेंट को भी जरूरत होती है वकीलों की बहुत सारे डिपार्टमेंट्स में। तो स्पेशलाइजेशन आपका वकालत में हो सकता है, पब्लिक लॉ के अंदर, कॉर्पोरेट लॉ के अंदर। पब्लिक लॉ मतलब गवर्नमेंट लॉ भी होता है और कॉर्पोरेट लॉ मतलब कंपनी का लॉ होता है, ठीक है। पेटेंट और इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी लॉ होता है, यहाँ पर पेटेंट राइट्स दिए जाते हैं। मैं कोई सामान बना रहा हूं तो मैं उसका पेटेंट राइट ले लूंगा तो कोई और उस सामान को नहीं बना पाएगा, तो ऐसा वकील। क्रिमिनल लॉ, बहुत बड़े बड़े क्रिमिनल्स को फंसाते हैं, किसी किसी को बचाते हैं, ये डिपेंड करता है वकील के दिमाग पे। International law, business law, legal studies, civil and private law. Civil law भी होते हैं, लाइक किसी इंडिविजुअल इंसानों की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना, लाइक मैंने किसी को पैसे दिए थे उसने मेरे वापस नहीं दिए तो वकील दिलाएगा। वकील पहले पूछेगा क्या सबूत था कि तूने उसको पैसे दिए, चेक लिया था नहीं लिया था, ऐसे बहुत सारी चीज़ें। वैसे आपको एक बात बताऊं, जितने भी मैंने ग्रेजुएशन कोर्स कराए हैं उनको करने के बाद एमबीए कर सकते हो। एमबीए एक बहुत बढ़िया प्रोफेशन है, एमबीए बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ कराती हैं और आईआईएम बहुत ज़्यादा फेमस है। डीयू के अंदर फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज़ है जिसमें लिमिटेड सीट्स होती हैं, वो भी बहुत ज़्यादा फेमस है। लेकिन मैं इतनी यहाँ पर ब्रॉड कैटेगरी नहीं खोलना चाहता क्योंकि आप जिस क्लास में पढ़ रहे हो अभी उसमें इतनी ज़रूरत थी। जब आपका एग्जाम का सीजन आएगा, जब करियर की बातें असलियत में करने की ज़रूरत होगी, तो लाइव सेशन में आके आपसे करियर की बातें करेंगे, आपके प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन देंगे। अभी हाल फिलहाल आपकी जो जो दिक्कतें हैं वो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो और मैं उसका वहां पर जवाब देने के लिए तैयार हूं। आपको जो कुछ भी पूछना हो लॉ से रिलेटेड, बीबीए से रिलेटेड या Maths और विदाउट Maths वाले जो भी मैंने बातें बताई हैं उन सबसे रिलेटेड आप पूछ सकते हो। और अगर आप पूछना चाहते हो कि इन सभी कोर्सेज में से सबसे बढ़िया कौन सा रहता है, तो ये कंप्लीटली आप पे सूट करता है कि कौन सा बढ़िया रहता है, किसमें ज्यादा पैसे कमाओगे। तो यार ये डिपेंड करता है, एक वकील भी बहुत सारे पैसे कमाता है, इंटीरियर डिजाइन वाला पता नहीं कितने पैसे छाप लेता है, एनिमेशन वाला ही बहुत पैसे छापता है, जर्नलिज्म वाले भी बहुत पैसे छापते हैं, होटल इंडस्ट्री में बहुत पैसा है, और C A, C S, C M A तो Commerce के टॉप रैंक कोर्स है, यहाँ पर भी पैसा है, लेकिन टाइम भी बहुत सही सही लगता है कि लंबे समय में इतने टाइम लग जाता है। टूर एंड ट्रैवलिंग में भी अच्छा खासा पैसा, मतलब पैसों की कमी नहीं है, पैसों की कमी नहीं है। और कौन कितना पैसा कमाता है, अगर मैं बोल दूं कि हाँ भाई ये पर्टिकुलर कोर्स करने के बाद आपकी एक साल की 10 लाख रुपए वाली नौकरी लग जाएगी, तो यार ये कहना गलत होगा, क्योंकि ये अमाउंट सच में सबके लिए झूठ है, वो 20 लाख भी हो सकता है। ये कंप्लीटली डिपेंड करता है कि उस कोर्स को करते समय आपने कितनी नॉलेज गेन की है। एक कोर्स को यार 100 बंदे करते हैं, 100 के 100 बंदों की बराबर की सैलरी की नौकरी की, बराबर की सैलरी वाली नौकरी नहीं लगती, समझ रहे हो। एक कोर्स को 500 लोग कर रहे हैं तो 500 के 500 लोगों की इक्वल सैलरी नहीं मिलेगी। क्यों नहीं मिलेगी? क्योंकि सबके अंदर उस कोर्स को करने के बाद अलग-अलग तरीके की स्किल्स डेवलप हुई हैं, है ना। तो अच्छी खासी नौकरी मिल जाती है, मतलब वहां पर प्रॉब्लम नहीं आएगी। Commerce वाले स्टूडेंट को वैसे भी पैसों में प्रॉब्लम नहीं होती, कंपनी के मैनेजमेंट में वैसे भी वो बड़ा मेन ओहदा संभालते हैं, तो दिक्कत वाली आने कुछ है नहीं करियर के अंदर। तो आपको जो जो परेशानियां हैं, कुछ भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में प्लीज़ पूछ लेना। आज की क्लास में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।